हेलो फ्रेंड्स, आज आप लोगों के साथ 20 बाई 25 फीट का एक West Facing House Plan के बारे में डिस्कस करने वाला हूँ, जो कि 500 स्क्वायर फीट में बना हुआ है। इसका बिल्डिंग कॉस्टिंग, COLUMN POSITION सारा कुछ आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। उससे पहले मैं आपके सामने दिखा देता हूँ कि प्लॉट कैसा बनने वाला है। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ प्रणब चौधरी, Civil Pathshala में सभी को स्वागत है। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हम लोगों को 20 फीट लेंथ में मिल रहा है एंड विड्थ में हम लोगों को मिलेगा 25 फीट। ओके, तो फ्रंट से अगर देखेंगे तो 20 फीट मिलेगा एंड 25 फीट मिलेगा पीछे की तरफ। ओके, कुछ इस तरीके का आप देख सकते हैं। यहाँ पे हम लोग ड्रॉ किए हैं, देखिए कुछ इस तरीके का आपका रहेगा। अभी हम लोग क्या करेंगे, इसका वॉल यहाँ पे प्रोवाइड कर देंगे। देखिए कुछ इस तरीके का यहाँ पे हम लोग का एंट्रेंस के लिए हम लोग कुछ स्पेस यहाँ पे रख के पूरा वॉल यहाँ पे प्रोवाइड कर देंगे। देखिए यहाँ पे भी जो आउटर वॉल है, ये आउटर वॉल प्रोवाइड कर देंगे। ठीक है, यहाँ पे भी same positions as it is करना है। देखिए कुछ इस तरीके का हो गया। अभी हम लोग COLUMN POSITION को सोच के ही यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ करेंगे कुछ इस तरीके का, देख लीजिए। फिर यहाँ पे लाइन ड्रॉ करेंगे, देन यहाँ पे लाइन ड्रॉ करेंगे। देखिए कुछ इस तरीके का हम लोग रूम्स बना रहे हैं अभी। देखिए अभी इसका हम लोग यहाँ पे इनर वॉल दे के कवर कर देंगे। टोटल 2 बेडरूम्स आ गया एंड यहाँ पे हम लोग एक टॉयलेट भी प्रोवाइड करेंगे। ओके, कुछ इस तरीके का देख सकते हैं। एंड यहाँ पे हम लोग ओपन किचन प्रोवाइड करेंगे कुछ इस तरीके का। देख लीजिए फ्रेंड्स, कुछ इस तरीके का हम लोग के पास ओपन किचन रहेगा। ये जो है यहाँ पे डोर रहेगा, यहाँ पे भी डोर होगा, यहाँ पे एक डोर होगा। अब ये आप बोलेंगे कि सर STAIR कहाँ पे होगा, देख लीजिए STAIR का बाद भी मैं करूँगा यहाँ पे आप लोगों के साथ। STAIR होगा कुछ इस तरीके का, देख सकते हैं यहाँ पे। फ्लोर टू फ्लोर हाइट है टेन फीट, तो STAIR हम लोग यहाँ पे सेवनटीन पीस देंगे। ओके, STAIR हम लोग यहाँ पे सेवनटीन पीस प्रोवाइड करेंगे। राइज सेवनटीन पीस रहेगा। ओके, तो ये दिक्कत मेरे हिसाब से आपको नहीं आएगा। कुछ इस तरीके का यहाँ पे भी आपका वॉल बन जाएगा एंड इस कॉर्नर पे हम लोग एक डोर प्रोवाइड करेंगे। ओके, कुछ इस तरीके का आप देख सकते हैं। तो कंप्लीट ये बिल्डिंग सेफ्टी पर्पस के लिए भी हो गया। अभी हम लोग क्या करेंगे, इसका वॉल कवर करने के बाद आप लोगों को दिखाएंगे कि कहाँ से क्या होने वाला है। तो ये यहाँ पे हम लोगों को मिल रहा है ट्वेंटी फीट एंड यहाँ पे मिलेगा ट्वेंटी फाइव फीट। ओके, तो अभी हम लोग पूरा बिल्डिंग को अच्छे से सजा लेते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए कुछ इस तरीके का हम लोग यहाँ पे वॉल कुछ इस तरीके का प्रोवाइड करेंगे, देख सकते हैं आप। यहाँ पे वॉल प्रोवाइड इस तरीके का करेंगे एंड अभी यहाँ पे जो विंडोज़ देंगे, विंडो के लिए भी जगह छोड़ेंगे कुछ इस तरीके का। देखिए यहाँ पे भी आप चाहते हैं तो विंडो प्रोवाइड कर सकते हैं, आपके मर्ज़ी। यहाँ पे दो विंडो एक बेडरूम में प्रोवाइड कर सकते हैं। यहाँ पे भी सेम कंडीशन रखेंगे हम लोग, दो विंडो रखेंगे, आप चाहे तो एक भी प्रोवाइड कर सकते हैं। ये हो गया हम लोग का फ्रंट। फ्रंट ये West Facing फ्रंट रहेगा, तो एज पर वास्तु ही किया गया है कुछ इस तरीके का। देखिए टोटल कंप्लीट हो गया है। अभी हम लोग इसका STAIR देंगे, सॉरी STAIR यहाँ पे नहीं <clears throat> नहीं देके आप लोगों के साथ मैं शेयर करूँगा। यहाँ पे विंडोज़ कहाँ कहाँ पे होगा वो मैं आप लोगों के साथ दिखाऊंगा। देखिए विंडोज़ यहाँ पे प्रोवाइड होगा, यहाँ पे एक प्रोवाइड करेंगे, यहाँ पे एक प्रोवाइड करेंगे, यहाँ पे प्रोवाइड करेंगे, यहाँ पे एंड यहाँ पे, एंड ये फ्रंट में विंडोज़ प्रोवाइड करेंगे। ओके, अभी डोर विन डोर अगर देखेंगे तो देख लीजिए यहाँ पे हम लोग डोर प्रोवाइड करेंगे एक कुछ इस तरीके का। ओके, यहाँ पे एक डोर प्रोवाइड करेंगे, यहाँ पे स्लाइडिंग डोर प्रोवाइड करेंगे या ओपन भी रख सकते हैं इसको, क्योंकि हम लोग ओपन किचन यहाँ पे प्रोवाइड करेंगे, इसलिए ओपन किचन में ओपन भी रख सकते हैं या स्लाइडिंग डोर प्रोवाइड भी कर सकते हैं। छोटा सा प्लान है, यहाँ पे देख सकते हैं आप, एक 500 स्क्वायर फीट का प्लान है। कैसा लग रहा है आप मुझे बता सकते हैं। तो हम लोगों के पास यहाँ पे West Facing Plan है, तो फ्रंट में हम लोगों को वेस्ट मिलेगा। ओके, एंड इसके बाद यहाँ पे इस साइड में साउथ होगा, ले राइट साइड में साउथ होगा, पीछे की तरफ ईस्ट रहेगा एंड यहाँ पे आपको मिलेगा नॉर्थ। ओके, अगर मैं कॉर्नर की तरफ जाऊँ तो यहाँ पे हो गया नॉर्थ ईस्ट, यहाँ पे हो गया साउथ ईस्ट, यहाँ पे हो गया साउथ वेस्ट एंड यहाँ पे हो गया नॉर्थ वेस्ट। ओके फ्रेंड्स, तो अभी हम लोग फ्रंट से एंटर करने के बाद दिखा देंगे आपको कैसा क्या बनने वाला है। तो देख लीजिए वीडियो, हम लोग अच्छे से डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हम लोग <clears throat> एक स्टीयर छोटा सा देंगे, एक ही रहेगा, ज़्यादा यहाँ पे प्रोवाइड नहीं करने का ज़रूरी नहीं पड़ेगा, क्योंकि हम लोग का जो प्लिंथ लेवल है वो यहाँ से घुस के ये STAIR जो डाउन रहेगा थोड़ा, यहाँ पे घुस के इधर जो है यहाँ पे STAIR रहेगा। ओके, इधर STAIR लेके ग्राउंड फ्लोर में आएंगे, उसके बाद यहाँ से हम लोग अप करेंगे। ओके, तो देख लीजिए फ्रेंड्स, <clears throat> यहाँ पे जो एक मेन डोर है, ये जो डोर है ये चार फीट का हम लोग प्रोवाइड करेंगे। ओके, ये डोर फोर फीट का रहेगा। यहाँ से हम लोग अगर एंटर करेंगे तो ये जो STAIR है ये ऊपर में जा रहा है, ठीक है। हम लोग यहाँ से अप करेंगे, देन लैंडिंग, देन यहाँ से अप करके हम लोग फर्स्ट फ्लोर में पहुँचेंगे। तो यहाँ से एंटर करने के बाद लैंडिंग के नीचे से हम लोग का एंट्रेंस होगा। तो ये जो STAIR है इसके नीचे से हम लोग जाके यहाँ पे आएंगे ग्राउंड लेवल में, हाँ ग्राउंड फ्लोर में आएंगे। तो ground floor and ground floor का plinth level and ground level थोड़ा हाई रहेगा, क्योंकि यहाँ पे जो लैंडिंग के नीचे से हम लोग का एंट्रेंस है तो लैंडिंग का हाइट थोड़ा ज़्यादा रखना पड़ेगा, तो मिनिमम सात फीट रखना पड़ेगा। तो नॉर्मली हम लोग अगर टेन फीट का टेन फीट का फ्लोर टू फ्लोर हाइट है तो लैंडिंग पाँच फीट में आएगा। एंड अगर इसको प्लिंथ लेवल को हम लोग दो फीट अप किए तो ये जो लैंडिंग का हाइट है वो सात फीट हो जाएगा, ठीक है। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आपको ये इसको समझ में नहीं आया तो कोई दिक्कत नहीं, आपका इस प्लान को आराम से बन जाएगा। अगर प्लान बनाना चाहते हैं तो आप मेरे साथ कांटेक्ट कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे आप करने के बाद <clears throat> यहाँ पे एक लैंडिंग आपको मिलेगा।
ओके, ये जो लैंडिंग का पोर्शन है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं यहाँ पे सिक्स फीट सिक्स इंची का जगह आपको मिलेगा। ओके, यहाँ से यहाँ तक सिक्स फीट सिक्स इंची का जगह मिलेगा। ओके, एंड ये यहाँ पे एक एक जो ट्रेड दिया गया है ये एट इंची आपको मिलेगा। एक एक ट्रेड का साइज़ है एट इंची। ओके, यहाँ पे राइस प्रोवाइड किया गया है फ्रेंड्स। एंड यहाँ पे देख सकते हैं आप टोटल जो एरिया आपको मिलेगा, यहाँ से यहाँ तक जो एरिया मिलेगा आपको वो 11 फीट 4 इंची मिलेगा। ठीक है, 11 फीट 4 इंची स्पेस मिलेगा यहाँ से यहाँ तक, 11 फीट 4 इंची। ओके, एंड यहाँ पे जो आपको लेंथ दिया गया है, ये स्टीयर का जो लेंथ है ये 3 फीट है। 3 फीट लेंथ आपको मिल रहा है। ट्रेड का जो साइज़ है 8 इंची है। 17 पीस आपको राइस प्रोवाइड किया गया है यहाँ पे। ठीक है, तो ये सारा कुछ आप लोगों को नॉलेज में आ गया है मेरे हिसाब से। एंड स्टीयर का जो ये लैंडिंग का पोर्शन है, विड्थ है ये 3 फीट है। सेम यहाँ पे भी सिक्स फीट सिक्स इंची बाई थ्री फीट। ओके, तो मेरे हिसाब से स्टीयर में कोई दिक्कत नहीं है आपको। अभी हम लोग घर में रूम्स में एंटर करते हैं। देखिए यहाँ पे एक ड्राइंग रूम्स मिलेगा, यहाँ पे 3 फीट का एक डोर आपको मिलेगा। यहाँ से एंटर करने के लिए आपको छोटा सा एक ड्राइंग एरिया मिलेगा। ड्राइंग एरिया आपको मिलेगा सिक्स फीट सिक्स इंची बाई फाइव फीट एट इंची। छोटा सा एक ड्राइंग रूम है, सिक्स फीट सिक्स इंची बाई फाइव फीट एट इंची। यहाँ पे आप, उम, एक सोफ़ा वगैरह रख सकते हैं, एंड ज़्यादा कुछ नहीं यहाँ पे प्रोवाइड कर सकते हैं क्योंकि बहुत छोटा एरिया में बना हुआ है। यहाँ पे एक विंडो प्रोवाइड करेंगे हम लोग 4 फीट का फ्रेंड्स। एंड देखिए मैं बता दूं कि यहाँ पे एक किचन मिलेगा, टॉयलेट एंड 2 विंडोज़ मिलेगा। तो मैं धीरे-धीरे आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। देखिए यहाँ पे एक ओपन किचन मिलेगा जो कि एज पर वास्तु के अकॉर्डिंग है। साउथ ईस्ट कॉर्नर पे हम लोगों का है। यहाँ पे देखिए किचन यहाँ पे मिल रहा है। किचन का जो साइज़ होगा फ्रेंड सिक्स फीट सिक्स इंची बाई सिक्स फीट। तो यहाँ पे ये जो है सिक्स फीट सिक्स इंची लेंथ एंड विड्थ जो है 6 फीट आपके पास है। यहाँ पे जो डोर है 4 फीट का हम लोग यहाँ पे डोर रखे हैं एंड यहाँ पे विंडो भी 4 फीट का रखे हैं। ओके फ्रेंड्स, एंड यहाँ पे हम लोग को मिल जा रहा है फर्स्ट बेडरूम। ठीक है, यहाँ पे एक बेडरूम हम लोग को मिलेगा। इस बेडरूम का साइज जो होगा 12 फीट बाई 8 फीट। लेंथ में हम लोग को मिल रहा है 12 फीट एंड विड्थ में मिल रहा है 8 फीट। इस रूम में आने के लिए आपको एक डोर मिलेगा जो कि है 3 फीट का। यहाँ पे 2 विंडोज़ आप लोगों को प्रोवाइड किया है रहेगा 4 फीट का। आप एक भी विंडो प्रोवाइड कर सकते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पे एक कॉमन टॉयलेट आपको मिल रहा है, देख सकते हैं।
कॉमन टॉयलेट में आने के लिए आपको डोर मिलेगा ढाई फीट का एंड प्रॉपर वेंटिलेशन मिलेगा two feet by one feet का। टॉयलेट का जो साइज़ होगा friends seven feet by three feet eight इंची, ओके, सेवन फीट होगा लेंथ में एंड विड्थ में हो जाएगा आपका थ्री फीट एट इंची। ओके, यहाँ पे देखिए और एक बेडरूम जो कि है सेकेंड बेडरूम आपको मिल रहा है। सेकेंड बेडरूम का साइज़ आप लोगों के साथ मैं शेयर करता हूँ, ट्वेल्व फीट इलेवन इंची, okay, to, sorry twelve feet by eleven feet four इंची, ओके, ट्वेल्व फीट है लेंथ में एंड इलेवन फीट फोर इंची है विड्थ में। देख सकते हैं आप फ्रेंड्स, स्पेशियस है ये रूम्स, एकदम सही है, twelve feet by eleven feet, एक रूम तो आपको बड़ा मिल रहा है। ओके, एंड इस बेडरूम में आने के लिए आपको एक डोर मिलेगा थ्री फीट का, टू विंडोज़ मिलेगा आपको फोर फीट का, ठीक है। ये फ्रंट में है, दिखने में अच्छा लगेगा, इस विंडो को रख सकते हैं, अगर ये विंडो आपको नहीं चाहिए तो नहीं मत रखिए, ठीक है। सारा कुछ आप लोगों के साथ मैं डिस्कशन कर चुका हूँ। अभी आप लोगों को मैं दिखाऊंगा कि इसका कलम पोजीशंस कैसा होने वाला है। देखिए फ्रेंड्स, प्लान अगर अच्छा लग रहा है तो आप मुझे बता सकते हैं एंड मेरे साथ जुड़ सकते हैं यूट्यूब चैनल पे। एंड अगर प्लान ये अच्छा लगा तो फ्रेंड के साथ शेयर भी कर दीजिए, क्योंकि ऐसे ही बहुत नया नया प्लान आप लोगों के साथ हम लोग शेयर करते रहते हैं। एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें कि आगे वाला नोटिफिकेशन जितना सारा हम लोग वीडियो अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन <clears throat> नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। एंड डेली हम लोग वीडियो अपलोड करते हैं, आपको कैसा लगता है प्लान आप मुझे बता सकते हैं कमेंट करके। टोटल यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स नाइन पीस कलम हम लोग प्रोवाइड कर रहे हैं। देखिए यहाँ पे मैं नाइन पीस कलम हम लोग प्रोवाइड करेंगे। कलम का जो साइज़ रहेगा फ्रेंड्स टेन इंची बाई ट्वेल्व इंची का साइज़ रहेगा। सपोज़ ये जो कलम है इसका मैं साइज़ दिखाता हूँ, यहाँ पे ट्वेल्व इंची रहेगा एंड ये टेन इंची रहेगा, ठीक है। एंड फुटिंग साइज़ जो होगा five feet by five feet होगा। ये बेसिक सा है, नॉर्मली आपका five feet by five feet होता है, ठीक है। एंड इसका जो वॉल साइज़ है फ्रेंड्स, आउटर वॉल भी सिक्स इंची का है, इनर वॉल भी सिक्स इंची का है। जितना सारा वॉल देख रहे हैं, आउटर, आउटर वॉल सिक्स इंची, इनर वॉल सिक्स इंची, ओके। एंड इसका जो बिल्डिंग कॉस्टिंग होगा फ्रेंड्स, ये 5000 स्क्वायर फीट में, सॉरी 500 स्क्वायर फीट में बना हुआ है, छोटा सा बिल्डिंग प्लान। इसमें आपको 5.5 टू 6 लैक्स में ये घर आराम से बन जाएगा। इसका ग्राउंड फ्लोर साढ़े पाँच से छः लाख में इसका घर आराम से आप बना सकते हैं। ये एक छोटा सा प्लान है 20 फीट बाई 25 फीट का, आप देख सकते हैं। अगर अच्छा लग रहा है तो आप मुझे बता सकते हैं कमेंट करके। कुछ अगर दिक्कत आया है, कुछ जानना है आपको तो कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं ज़रूर कोशिश करूंगा आपका आंसर देने के लिए। एंड आज के लिए इतना ही friends, thank you very much.